लखीमपुर्खीरी के निघाशन कोतवाली में पुलिस दुआरा पत्रकार को पीटने का मामला लखीमपुर्खीरी से लखनव तक गूंज रहा है दरसल बिकास नाम के एक स्थानिय पत्रकार को पत्नी से हुई मामूली आपसी बिबाद में निगाशन कोतवाली पुलिस ने कोतवाली लाकर बुरी तरह पीट दिया भटना को लेकर जुले भर के पत्रकारों में आक्रोस है जगे जगे पत्रकारों ने बिरोध पदर्शन किया लोगों के आक्रोस को देखकर S.P. खीरी ने कोटवाली में तैनाथ तीन सेपाईयों को निलंबित कर दिया परन्तो अभी तक पुलिस मामले में कोटवाली प्रभा पन S.T.M. को सौपा है लखीमपुर जिला मुख्याले में दरजनों पत्रकार ने S.P. से मिलकर कारिवाई की मांग की है मामले में पूर्व आई पिएस अविताफ ठाकुर ने भी पत्रकार को नियाय देने की आवाज उठाते हुए पत्रकार को पीटने वाले पुलिस कर्म और बहुत बुरी तरीके से पीटा है हम यह चाह रहे हैं कि हमारे साथ जो है निया के उमीद लगाए है माननी मुख्यमंत्री हो गया दितना से इसमें कुछ लोगों को निरंबीत क्या है उससे आप संतुस नहीं है जो बड़ी मचलियां है वो बची पड़ी है पर छोटी म क्या कहना चाह रहे हैं यह चाह रहे हैं कि पूरा इस्टाप जो है निलंबित हो और मुकदमा दर्श हो निघासन लखिमपुर खीरी के पत्रकार विकास दिक्षित अटल को कल जिस प्रकार से निघासन थाने में लाकर उनकी पिटाई की गई और उनके साथ थर्ड डिगरी का इस्तेमाल किया गया वह अत्यंत निंदनिये और भर्चना युक्त है अधिकार से ना इस मामले में द उनके ततकार निलंबन की मांग करती है